Hello everyone, आज की हमारी इस वीडियो का टौफिक है तर्जा रीमा, यह एक स्तांजा का फॉर्म है, हम इस वीडियो में देखेंगे कि तर्जा रीमा का मेनिंग क्या होता है, उसको लिटर्री एक्जाम्पल के थू समझेंगे, और इसके जो मेजर प्रैक्टिशनर से तर्जा रीमा क जानेंगे, तो विज़ाओट फॉर्दर रिले, लेट्स गेट स्तार्टेट, तर्जा रीमा का लिटर्रफि मिनिंग होता है, तर्जा मिंग 3, रीमा मिन्ग की राइउग, मतलब तीन lance की, इससे टैसेट भी कहा जाता है, मतलब जो तीन लाइन का stanza होता है उसे एरसेट भी कहा जाता है तो तर्जा रिमा is Italian in origin तर्जा रिमा का origin कहां पर हुआ Italy में हुआ and तर्जा रिमा is a rhyming verse stanza form that consists of an interlocking three line rhyme system और rhyme scheme तर्जा रिमा है क्या ये तीन लाइन का stanza है जहां पर rhyme की एक complex system होती है complex scheme होती है और वो interlock होते है एक दूसरे को rhyme करते है ये couplet की तरह या heroic couplet की तरह immediate rhyme नहीं करती एक line के बाद rhyme करती है हम basic पहले समझ लेते हैं बाद में example के true हम इसको और समझेंगे पहले basic पे जाते हैं the first and third lines rhyming with one another and second rhyming with the first and the third of the following tier set तो इसमें होता क्या है तीन लाइन का stanza है तो पहली लाइन का last word वो तीसरी line के last word से rhyme करेगा और वहाँ पे rhyme scheme end हो जाती है लेकिन जो टीन line में से जो दूसरी line है वो उसका last word दूसरे tier set के पहले line के साथ rhyme करेगा और फिर ऐसे ही follow होते जाएगा now the series ends with the line that rhymes with the second line of stanza so that the rhyme scheme is a,b,a,b,c,b,c,d,c and so on जैसा मैंना अभी भी बताया है तीन line का एक tier set है उसके नीचे तीन line का दूसरा tier set होगा उसके नीचे तीन line का तीसरा tier set होगा अब इसको example के तुरू समझते हैं Robert Frost की poem है acquainted with the night वहाँ पर rhyming scheme है a,b,a,b,c,b,c,d,c so जैसा मैंने बताया है कि तीन line का एक stanza होता है तो 1,2,3,1,2,3,1,2,3 और बहुत सारे stanza है इस poem में लेकिन मैंने तीन ही stanza लिये है समझने के लिए easy जाएगा तो पहले line का last word और तीसरी line का last word rhyme करते है night and light अब जो दूसरी line है उसका last word है यह पहरा tier set है वहाँ की दूसरी line का last word जो दूसरा tier set है यह जो दूसरा stanza है इसके first line के साथ rhyme करेगा rain lane और फिर यही उसके तीसरी line के last word के साथ rhyme करेगा lane explain अब यहाँ पर rhyming scheme खतम हो जाती है अब जो second line है वहाँ पर है beat वो तीसरे tier set के first line के साथ rhyme करेगा feet और यह feet तीसरी line के साथ street के साथ rhyme करेगा और यहाँ से नई rhyming scheme cry वाली शुरू हो जाएगी और फिर cry का जो फिर चौटा tier set आएगा उसकी पहली line के साथ rhyme करेगा cry का fry हो सकता है कुछ और होगा तर्जा रिमा तीन लाइन का स्टांजा जिसे tier set भी कहा जाता है जिसका पहली line तीसरी line से rhyme करती है और जो दूसरी line है वह दूसरे स्टांजा के पहली line से rhyme करती है और ऐसा continue होते जाएगा फिर aba,bcb,cdc continue होते जाएगा तो तर्जा रिमा invented by Italian poet Dante for his divine comedy in late 13th century तो तर्जा रिमा को किसने invent किया ? Dante एक Italian poet थे उन्होंने अब में divine comedy लिखते समय इसको invent किया उसके बाद बेकोशियो और पेट्रार्ग इन्होंने उसे use किया और develop किया और इंग्लैंड में 14th century के जो poet है Geoffrey Chaucer उन्होंने तर्जा रिमा को इंग्लैंड में लाया उनकी poem है Complaints of His Lady उसमें Geoffrey Chaucer ने इसको use किया और Thomas Watt इन्होंने इसको बहुत जादा popularize किया इंग्लिश रिट्रेचर में तर्जा रिमा को सबसे जादा परसे बाशे शेली ने यूज़ किया उनका एक example है Ode to the West Wind, Robert Frost ने यूज़ किया यह American है Acquainted with the Night ऐसे अभी हमने यह poem का example देखा है और Sylvia Platt का The Snow यह तर्जा रिमा के कुछ literary examples है I hope कि आपको अभी तर्जा रिमा क्या है समझ में आ गया होगा अगर आपको यह video पसंद आया है तो प्रीज इस video को like करे, share करे और हमारे channel को subscribe करे Thanks for watching and stay connected